नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज हम बात करेंगे आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 12 सितंबर 2021 दिन रविवार है और भाद्रपद शुक्ल पक्ष की आज षष्ठी तिथि है। नक्षत्र की बात करें तो आज नक्षत्र है विशाखा और अभिजीत मुहूर्त की अगर बात करें तो दोपहर ग्यारह बज के सैंतीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के अड़तीस मिनट तक रहेगा। आज के सूर्योदय सुबह पाँच बजकर पचपन मिनट पे और चंद्रमा की स्थिति होगी सुबह सात बजकर चौदह मिनट तक रहेंगे तुला राशि पे। इसके बाद वृश्चिक राशि में गोचर कर जाएंगे। यानी कन्या राशि के जातकों, आपके जो तीसरे भाव पे वृश्चिक राशि पे चंद्रमा सुबह ही गोचर कर जाएंगे, तो ये आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। आपके पराक्रम भाव पे जा रहे हैं, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा और ऊर्जा से भरपूर रहेंगे, एनर्जी से भरपूर रहेंगे। आज का जो अशुभ समय होगा वह होगा यानी कि शाम चार बजकर एक मिनट से लेकर शाम पाँच बजकर छह मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की, और यह प्रोडक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कन्या राशि के जातकों, आज किस्मत संवर जाएगी क्योंकि किस्मत और भाग्य दोनों का साथ मिल रहा है। कन्या राशि के जातकों, आज रुके हुए तमाम कार्य पूरे होंगे। पेंडिंग कामों का यानी कामों पर मन लग, लगेगा और पूरा करने का प्रयास भी करेंगे। आज आपके उच्च अधिकारियों के साथ बेहतर संबंध होंगे, प्रोफेशनल लोगों के साथ बेहतर संबंध और उनका पूरा पूरा सपोर्ट मिलेगा। सामाजिक क्षेत्र में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। समाज में लोगों के प्रति सहानुभूति रहेगी। वाणी से लोगों को आज आप मोहित करते नजर आएंगे। वाणी के द्वारा इंपॉर्टेंट काम को पूरा करते नजर आएंगे। कन्या राशि के जातकों, कन्या राशि के जातकों आज आपको बिजनेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण डील के रूप में काफ़ी खुशियों से भरा रहने वाला, क्योंकि ये जो डील फाइनल होगी, इस डील की सफलता मिलने से कन्या राशि के जातकों आपकी आर्थिक स्थिति में मजबूती आएगी। आपकी जो वित्तीय स्थिति होगी काफ़ी मजबूत और उसमें सुधार देखने को मिलेगा। धन आय के स्रोत बढ़ेंगे और जब धन आय के स्रोत बढ़ेंगे कन्या राशि के जातकों तो आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा, खुशियों से भरा रहने वाला है। कन्या राशि के जातकों, रुकावटें दूर होंगी, विघ्न बाधाएं दूर होंगी। आज के दिन आज आपका मन काफ़ी पॉजिटिव और सकारात्मक से भरा रहने वाला है। प्रत्येक कार्य में मन लगेगा और आप लोगों के बीच काफ़ी बने जने यानी कि काफ़ी बड़े लोगों के साथ जो मान सम्मानित व्यक्ति हैं उनका आपके घर में आना जाना हो सकता है, उनके बीच आप बने रहेंगे और किसी ऐसे मित्र की आज आपको सहायता मिल सकती है, मदद मिल सकती है कन्या राशि के जातकों, जिससे आप कभी उम्मीद नहीं करते थे। आज आपको समाज में किसी की आपको भी मदद करनी पड़ सकती है। आज आप महत्वपूर्ण काम के लिए कुछ यात्राएं कर सकते हैं कन्या राशि के जातकों, और ये यात्राएं हालांकि आपके लिए लाभप्रद रहेंगी, लेकिन कीमती चीज़ की देखरेख जरूर करें। कन्या राशि के जातकों, जब भी आप यात्रा करें तो अपनी चीज़ों के ध्यान रखें और कोई कोर्ट कचहरी का मामला चल रहा था कन्या राशि के जातकों तो उसमें आज आपको सफलता मिलेगी।
आज किस्मत और भाग्य दोनों को साथ मिलेगा, हालाँकि कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, एनर्जी से भरपूर रहने वाले हैं। कन्या राशि के जातकों, आज कैरियर में भी सुधार हो रहा है। नौकरी में उच्च पद की प्राप्ति, प्रमोशन के योग बनेंगे। आज नई नौकरी लगने की संभावना है। जो कन्या राशि के जातक अभी तक दर दर के ठोकरे खा रहे थे नौकरी के लिए, बार बार अप्लाई कर रहे थे लेकिन आपको सफलता नहीं मिल पा रही थी, तो आपकी एक बेहतर और अच्छी जॉब मिलने की संभावना है और अच्छी जॉब मिलने से आपकी आर्थिक स्थिति भी मजबूती आएगी और साथ ही घर परिवार की जो स्थितियाँ होंगी उसमें भी काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। कन्या राशि के जातकों, आज आपके बॉस और जो वरिष्ठ अधिकारी हैं उनका सपोर्ट मिलेगा। आज आपको विदेश की यात्राएँ करनी पड़ सकती है। विदेश में अगर रहते हैं कन्या राशि के जातकों, जॉब करते हैं, बिजनेस व्यापार करते हैं, तो उसमें आपको बड़ा धन लाभ होने के योग बन रहे हैं। कन्या राशि के जातकों, अगर स्वास्थ्य स्वास्थ्य की बात करें, सेहत की बात करें, तो सेहत आपका अच्छा रहेगा, एनर्जी से भरपूर रहेंगे। हालाँकि योगाभ्यास अपने रूटीन में जरूर शामिल करें, तुलसी के पत्ते का सेवन किया करें ताकि सर्दी जुकाम में आपको कोई परेशानी ना हो। मौसमी बीमारियों से बचने के लिए थोड़ा सा आपको योगाभ्यास, व्यायाम अपनी रूटीन में शामिल करने की कोशिश करें। सूर्योदय से पहले उठने की कन्या राशि के जातकों आप कोशिश करें। सूर्योदय को एक लोटा जल जरूर दिया करें, लाल पुष्प डाल के, इससे आपके सेहत में काफी सुधार देखने को मिलेगा। कन्या राशि के जातकों, अगर आप स्टूडेंट हैं, पढ़ाई लिखाई पे मन नहीं लग रहा है, तो आज आपको पूरा पूरा समर्थन मिलेगा और मन लगेगा। आज आपके जो बड़े आपसे छात्र हैं जो आपके साथ जुड़े हुए हैं उनका सहयोग प्राप्त हो सकता है। शिक्षा के क्षेत्र में भी आपको लाभ होगा। आज अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए कन्या राशि के जातकों आप ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करेंगे। कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, फिर किसी इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें भी आपको लाभ जरूर देखने को मिलेगा। कन्या राशि के जातकों, आज आपके दाम्पत्य जीवन में खुशियों से भरा रहने वाला है। काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा, एक दूसरे का साथ मिलेगा। जीवन साथी के साथ कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे और उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बिताते नजर आएंगे। कन्या राशि के जातकों, आज आपको संतान के रूप में बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। किस्मत और भाग्य दोनों के साथ मिलने से आज आपके घर में एक बेहद शुभ किलकारी गूंजती नजर आएगी। साथ ही साथ आज अगर संतान आपके योग्य हैं, बड़े हैं, तो वो आपके कार्यक्षेत्र में आपकी मदद कर सकते हैं या फिर उनकी नौकरी लग सकती है या फिर शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा उनको फ़ायदा हो सकता है, जैसे कि अच्छे रिजल्ट आ सकते हैं, जिससे आपके मन में काफ़ी प्रसन्नता आएगी। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, समाज में लोगों के प्रति आपकी सहानुभूति होगी, वाणी का प्रयोग काफ़ी बेहतर रहेगा। क्रोध से बचना होगा, किसी को अपशब्द नहीं करना होगा, अपनी वाणी पे कब आज कड़वाहट बिल्कुल भी नहीं लानी होगी। आज लेन देन के मामले में बहुत सावधानी बरतें, किसी को उधार कर्जा ना दें। हालांकि रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। बैंकिंग के क्षेत्र से आज आपको धन लाभ की प्राप्ति होगी। लोन वगैरह क्षेत्रों में लाभ होगा। अगर आप लोन के लिए काफ़ी दिनों से अप्लाई किए थे, ट्राई कर रहे थे, बार बार प्रयास कर रहे थे, तो अब जाकर आपको सफलता मिलेगी यहाँ पर कन्या राशि की जातकों।
कन्या राशि के जातकों, आज आपके लव पार्टनर आपको ज़्यादा से ज़्यादा समय देंगे और खूबसूरत पल और वक्त बिताने का प्रयास करेंगे। सिकवे गिले दूर होंगे, एक दूसरे के साथ मनमुटाव दूर होगा। आज आप विदेश में कुछ कार्य करते हैं कन्या राशि के जातकों, या फिर कोई बिजनेस व्यापार स्टार्टअप करना चाहते हैं तो यह अच्छा अवसर रहेगा। बस आपको मेहनत और परिश्रम करने की जरूरत होगी। कन्या राशि के जातकों, आज जो भी काम करें अपने एक्सपर्ट से सलाह लें, बड़े बुजुर्गों से सलाह लें। आपके पुराने मित्रों से सहयोग प्राप्त हो सकता है। रिलेशनशिप में किसी मेहमानबाजी करने का मौका मिलेगा या फिर आना जाना हो सकता है। आज आप दूर दराज की यात्राएं कर सकते हैं। हालांकि ये यात्राएं बहुत बड़ी नहीं होंगी क्योंकि तीसरे भाव से यात्रा भी देखते हैं, छोटी यात्रा देखते हैं, तो ये यात्रा भी हो सकती है। नज़दीकी कहीं रिलेशनशिप में आना जाना हो सकता है या फिर किसी मार्केटिंग के काम क्षेत्र से भी आप यात्रा कर सकते हैं। कन्या राशि के जातकों, आज भाग्य और किस्मत दोनों को साथ मिलेगा। छोटे भाई बहनों का प्यार मिलेगा और आपके कार्य क्षेत्र में छोटे भाई बहन आपका सहयोग कर सकते हैं या फिर आप उनकी मदद करते नजर आएंगे। हालांकि पिताजी के द्वारा धन लाभ की प्राप्ति होगी, माताजी के सेहत में यानी लाभ मिलेगा। आज आप गाड़ी वाहन का सुख प्राप्त करेंगे, नई गाड़ी वाहन खरीदने का योजना बना सकते हैं तो आपके घर में सुख सुविधाओं की वृद्धि होगी। कुछ जरूरतों की चीज़ों को ला सकते हैं। हालांकि खर्च बढ़ेंगे लेकिन इनकम के स्रोत बढ़ेंगे। आय के स्रोत बढ़ने से कन्या राशि के जातकों आज आपके मन में काफ़ी खुशियां प्राप्त होंगी। घर परिवार में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। घर परिवार में एकजुटता देखने को मिलेगी। अगर पड़ोसियों के साथ कोई संबंध खराब थे तो आज आपके बेहतर होते नजर आएंगे। आज आपके पड़ोसियों के साथ वो मनमुटाव भी दूर होंगे, एक दू, एक दूसरे के साथ मिलजुल कर काम करने का मौका मिलेगा। कई अहम पहलुओं पर आज पारिवारिक विचार विमर्श होगा। कई मुद्दों पर बात कर सकते हैं। आज धन निवेश करने के सोच रहे हैं तो काफ़ी अच्छा वक्त रहेगा। धन निवेश करके आज आपको दुगना धन लाभ कमाने का मौका मिलेगा कन्या राशि के जातकों। हालांकि पहले से अगर आपने निवेश किया है जमीन प्रॉपर्टी में, आप मार्केटिंग क्षेत्र में, जैसे कि शेयर मार्केट में, तो इससे आपको जरूर धन लाभ होने का योग बनेगा कन्या राशि के जातकों। तो कन्या राशि के जातकों, आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर लाल और भाग्य साथ निभा रहा आपका तकरीबन 89%। तो दोस्तों ज़्यादा वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।